आप लोगों की नजर में मोस्ट Overhyped फोन यहाँ पे कौन सा होता है? वेल, बात की जाए तो Overhyped एक ऐसी चीज होती है जिसके अंदर बड़ा चढ़ा के चीजों को बताया जाता है। लेकिन मैं ये बोलना चाहूंगा कि Hype होना मोबाइल फोन को बेचने के लिए बहुत जरूरी होती है किसी भी कंपनी के लिए। आप खुद ही देख लीजिए, अगर Hype नहीं होगी ना तो एक नई कंपनी अगर मोबाइल फोन निकालेगी ना तो लोगों को उसके बारे में पता चलेगा ही नहीं। और कई बार एक अच्छा फोन होते हुए भी लोगों तक जब तक वो पहुंचता नहीं है तो यार एक दिक्कत होती है। आज के समय मोटोरोला के साथ यही एक सबसे बड़ी दिक्कत है। मोटोरोला वाले अपने फोन तो यहाँ पे लॉन्च करते हैं लेकिन उसके अंदर वो Hype यहाँ पे क्रिएट नहीं कर पाते और कई बार उसके अच्छे फोन कई बार लोगों को पता चल भी नहीं पाते। खैर मोटोरोला की बात अलग हो गई, लेकिन यहाँ पे बात यह कि दुनिया की हर एक कंपनी यहाँ पे अपने मोबाइल फोन की Hype क्रिएट करती है। चाहे हम बात करें Xiaomi की, Realme की बात करें, Poco की बात करें, यहां तक की बात करें नथिंग की या वन प्लस की, और Samsung की भी आप देख सकते हैं एस ट्वेंटी थ्री लॉन्च होने वाले, लेकिन उसका टीजर वगैरह निकाल के कंपनी उसके बारे में बात करना चालू कर देती है कि फोन के अंदर कुछ ऐसा होगा जिससे लोगों के मन के अंदर भी एक्साइटमेंट आती है, कोई नई चीज यहां पर आने वाली है और उसके अंदर आपको कुछ नया देखने को मिल सकता है। यहां तक कि मैं बात करूं एप्पल भी ये काम करती है। एप्पल अपने iPhone के लॉन्च इवेंट से एक हफ्ते पहले इसका टीजर निकाल देती है, लॉन्च इनवाइट निकाल देती है और उसके बाद लोग स्पेकुलेशन लगाने लगते हैं कि आने वाले इवेंट के अंदर क्या चीजें हो सकती है और उससे भी कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर Hype होती है। तो कहने का मतलब है कि Hype तो यहाँ पे जरूरी है एक मोबाइल फोन को सक्सेसफुल बनाने के लिए, लेकिन प्रॉब्लम तब आ जाती है जब चीजें Overhyped की कैटेगरी में निकल जाती है। और कौन कौन सी चीजें Overhyped है, चलिए इसके बारे में वीडियो के अंदर बात करते हैं। पसंद आए लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले बात करें कौन सी चीज यहाँ पे थोड़ी सी ज्यादा Overhyped हो गई थी, वो थे फोल्डेबल्स। यहाँ पे आप लोग को मालूम है कि 2019 में Foldable Phones ने अपनी जगह बनाई थी और Samsung जैसी कंपनी ने Foldable को मेन स्ट्रीम यहां पर लेकर गई थी, लेकिन 2023 तक भी जो Foldable है वो आम जनता तक अपनी पहुंच नहीं बना पाए। देखो ऑलरेडी महंगे होते हैं, लेकिन प्रीमियम सेगमेंट के अंदर भी बहुत ही कम लोग होते हैं जो Foldable के पीछे जाना पसंद करते हैं। अभी भी देखा है तो मेजोरिटी जो लोग हैं ना, अगर वो हैवी स्पेंडिंग कर रहे हैं तो वो लोग एक नॉर्मल फोन को लेना पसंद करते हैं बजाय कि किसी एक Foldable के ऊपर जाने के। और आप ये भी ध्यान रखिए कि यहां पे अगर आगे चल के कोई भी कंपनी अगर पचास हजार रुपए भी Foldable निकाल ले तो उसको लेने वाले लोग की क्वांटिटी काफी कम होगी, क्योंकि इसके पीछे का रीजन ये है कि लोग एक नॉर्मल फोन चाहते हैं जो उनके बेसिक यूज यहां पे क्रिएट करते हैं। और Foldable के साथ छोटी सी दिक्कत है, कई बार वो मोटा होता है और फॉर्म फैक्टर उसका ऐसा रहता है कि बुक की तरह आपको उसे खोलना पड़ेगा या फ्लिप स्टाइल का उसे यूज करना पड़ेगा। ये अपने आप एक नीश कैटेगरी यहां पर बनकर रह गया। और मान लीजिए अगर सच में रिवोल्यूशनरी चीज होती तो आज के समय हर एक कंपनी ये से products बना रही होती, लेकिन ये प्रोडक्ट मार्केट बहुत ही ज्यादा नीश बनकर रह गया। उम्मीद करते हैं कि Foldable के अंदर आपको कुछ नई चीजें यहां पर देखने को मिले जिससे फॉर्म फैक्टर दोबारा से रिवाइव हो जाए और कुछ एक्साइटिंग फोन्स ये भी आ सकते हैं। लेकिन फिलहाल के तौर पे जितनी Hype Foldable की 2019 में थी ना, आज के समय में लोग उसकी उतनी ज्यादा परवाह करते नहीं है। और ऐसे ही मैं बात करना चाहूंगा Face Unlock की।
Face Unlock का कंसेप्ट Android में बहुत पहले से था। मेन स्ट्रीम में से एप्पल लेकर गई थी iPhone 10 से, स्पेशल सेंसर्स वगैरह लगा के उन्होंने एक फेस अनलॉकिंग का सिस्टम यहाँ पे बनाया था, क्योंकि उस समय वो लोग कोशिश कर रहे थे अंडर डिस्प्ले टच आईडी यानी कि फिंगरप्रिंट स्कैनर को डालने का, लेकिन वो टेक्नोलॉजी उस समय रेडी नहीं थी। लेकिन अगर मैं Face Unlock और फिंगरप्रिंट स्कैनर को आपस में कंपेयर करूं तो फिंगरप्रिंट स्कैनर ज्यादा कन्वीनियंट वाला फैक्टर है, क्योंकि उसे आप किसी भी एंगल पे पकड़ के आसान तरीके से मोबाइल फोन को अनलॉक भी कर सकते हैं। साथ ही साथ जेब से निकालते समय आपको कोई पर्टिकुलर एंगल भी अलाई नहीं करना, उसके अंदर देखना भी नहीं है। इससे चीजें थोड़ी सी ज्यादा कन्वीनियंट हो जाती है। इवन खुद एप्पल ने भी अपने सभी प्रोडक्ट्स के अंदर फेस आईडी नहीं डाला, आईपैड एयर के अंदर टच आईडी डालते हैं, मैकबुक के अंदर भी टच आईडी देखने को मिलता है। और वहीं बात करें Android कंपनीज की, तो क्या आप लोगों को मालूम है कि Android कंपनीज ने भी फेस आईडी जैसी चीजों को रेप्लिकेट कर लिया था। पोको एफ वन जैसे फोन के अंदर आपको डेडिकेटेड सेंसर्स देखने को मिलते थे Face Unlock के, वीवो ने भी इस टाइप के फोन थे, शाओमी के भी थे। लेकिन ये जो चीज थी ना मेन स्ट्रीम इसलिए नहीं जा पाई क्योंकि ये उतनी ज्यादा कन्वीनियंट नहीं थी, स्पेस लेती थी, और जो कंपनियां जो बेजललेस ट्रेंड यहाँ पे जो क्रिएट कर रही थी ना वो उनके लिए ज्यादा जरूरी था। और उन्हें पता था कि अगर Face Unlock उन्हें डालना है तो सेल्फी कैमरा का यूज करके भी इस चीज को इंप्लीमेंट किया जा सकता है। और इसलिए देखा तो Face Unlock इतने लंबे समय के बाद भी उतना मेन स्ट्रीम हो नहीं पाया। बस एप्पल ही एक ऐसी कंपनी जो अभी भी Face Unlock के ऊपर रिलाई करती है, बाकी सभी कंपनी जो रहती है ना वो एक तरह से मूव ऑन कर चुके हैं। और ऐसे ही बात मैं करना चाहूंगा यहाँ पे रैम की। देखो आज के समय में जब भी मोबाइल फोन यहाँ पे लॉन्च होता है ना तो कंपनी हमेशा उसका एक हायर रैम और हायर स्टोरेज वाला वर्जन निकालती है। हायर स्टोरेज की बात यहाँ पे मैं समझ सकता हूँ, किसी को अगर ज्यादा डेटा कैरी करना है मोबाइल फोन के अंदर वो ज्यादा स्टोरेज पे जा सकता है, लेकिन ज्यादा रैम के लिए एक्स्ट्रा पैसे देना यार ये उतने सेंस की बात नहीं है। इवन ट्वेल्व जीबी रैम भी अभी के समय बहुत ही ओवरकिल है। और वही बात करें, मेरे पास यहाँ पे फोन है सिक्सटीन जीबी रैम वाला और इस फोन के अंदर एट जीबी की रैम एक्सपेंशन यानी कि वर्चुअल रैम इन्होंने डाल रखी है। और पता है यहाँ पे क्या रहता है, मतलब ये टोटली बिल्कुल ही यूजलेस चीज है। मतलब सोलह जीबी रैम तो फोन के अंदर ऑलरेडी ओवरकिल है और ऊपर से आप वर्चुअल रैम भी एट जीबी क्रिएट कर रहे हो, इसका कोई सेंस यहाँ पे बनता नहीं है। और एक रिकमेंडेशन ये कि बेटर ये रहेगा कि अगर आप एट जीबी रैम वाला फोन भी लेने वाले हैं तो भी आप काफी लंबे समय तक चला सकते हो। और अगर आप लोग को लगता है कि आगे चल के फोन स्लो हो जाएगा तो ट्वेल्व जीबी पे जा सकते हैं अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो, लेकिन उसके ऊपर अभी भी एक चीज यूजलेस है। इवन मैं ये भी बोलना चाहूंगा कि ज्यादा रैम से बेटर है फास्ट स्टोरेज पे जाइए, क्योंकि फास्ट स्टोरेज ज्यादा डिफरेंस क्रिएट करती है। जैसे कि UFS three point one, one twenty eight GB में मिलेगी, लेकिन UFS four के लिए टू फिफ्टी सिक्स जीबी है, और UFS four अगर टू फिफ्टी सिक्स जीबी किसी फोन में मिल रही है तो वहां पे आप ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस का मजा ले पाएंगे। ये एक बात है, क्योंकि रीड राइट स्पीड का फर्क बड़ा है, ऐप इंस्टॉलेशन, ऐप ओपनिंग और ऐप के अंदर जो ऑपरेशंस होते हैं ना वो यहाँ पे ज्यादा जल्दी होंगे। और ऐसी बात यहाँ पे है कैमरा के मेगापिक्सल्स की। देखो मेगापिक्सल एक ऐसी चीज है हर एक कंपनी ने ओवर हाइप यहाँ पे कर रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी 200 एमपी का ट्रेंड है, इससे पहले 108 एमपी का था, फिर 50 एमपी का ट्रेंड था, उससे पहले 64 और फिर 48 एमपी। देखा जाए तो 2019 से ट्रेंड यहाँ पे चालू हो गया था जहां पे 48 मेगापिक्सल का सेंसर नया नया आया था। लेकिन घुमा फिरा के बात है कि इन सब के बावजूद भी आप कितने मेगापिक्सल का सेंसर लगा ले, इन्हें यहाँ पे 12 मेगापिक्सल और 16 मेगापिक्सल में ही फोटोग्राफ लेनी है। कंपनियों ने थोड़ा बहुत दिखाना चाहती थी, नंबर्स गेम खेलना चाहती तो दिखा दिया। लेकिन एक बात यहाँ पर कई सारे लोग आज के समय भी नंबर ऑफ मेगापिक्सल देख के अट्रैक्ट हो जाते हैं मोबाइल फोन के ऊपर और चाहते हैं उनके फोन के अंदर ज्यादा से ज्यादा मेगापिक्सल हो। अब ये चीज यहाँ पे कब खत्म होगी इसके बारे में हमें नहीं पता। और ऐसी बात करें जो लेटेस्ट ओवर हाइप चीज है वो है Dynamic Island. देखो Dynamic Island एप्पल ने इस तरीके से बताया कि उन्होंने कोई नई चीज बना ली है, लेकिन टेक्निकली वो एक पिल शेप्ड नॉच है कई सालों से Android फोन्स के अंदर आ रहा है और उसका बस उन्होंने यूज अपने यूआई के अंदर कर दिया। देखने सुनने में चीज काफी इंटरेस्टिंग लगती है, लेकिन जब आप इसे यूज करने लगते हैं तो एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज हो जाती है क्योंकि इसके अंदर कोई नई चीज है नहीं। और इवन बात की जाए तो आप अपने कोई भी पंच होल वाले फोन के अंदर चीज यूज करना चाहते हैं तो ऑलरेडी थर्ड पार्टी ऐप से काम यहाँ पे कर सकती है। उसके अंदर ऐसा कुछ नई चीज नहीं थी, बस जो बीच में जो कटआउट उन्होंने दे रखा था ना वो थोड़ा ऑकवर्ड ना लगे इसलिए उसका यहाँ पे थोड़ा बहुत उन्होंने यहाँ पे यूज कर लिया। ऐसी बात करना चाहूंगा नथिंग के ग्लिफ की। देखो नथिंग वालों ने मोबाइल फोन तो बेसिक बनाया, सही बनाया, लेकिन उसके अंदर एक नया यूनिक एलिमेंट ऐड करने के लिए बस पीछे एलईडी लाइट्स लगा दी। एलईडी लाइट्स मोबाइल फोन की इंडस्ट्री में नई नहीं है, इससे पहले गेमिंग फोन्स के अंदर आरजीबी लाइटिंग का सिस्टम आ चुका है। और देखा तो ग्लिफ यहाँ पे जितने भी लोगों ने यूज किया ना, शुरुआत में आते हैं शो ऑफ करने के लिए, दिखाने के लिए यूज करते हैं, कुछ दिन तक यूज करते हैं, उसके बाद भूल जाते हैं कि फोन के अंदर ग्लिफ है भी या नहीं है। कोई कॉल वगैरह करेगा तो वो चमकेगी, ज्यादा तक कैमरा के अंदर एक फिल लाइट बन जाएगी, इससे ज्यादा उसका कोई यूज नहीं है। और फोन के अंदर वो नहीं भी होती ना तो भी फोन वो वैसा का वैसा ही रहता। ओवर हाइप चीज यहां पर बन के रहेगी, जिसका नथिंग कंपनी ने सिर्फ हाइप बिल्डिंग के लिए यूज किया और ज्यादा से ज्यादा मोबाइल फोन बेचने के लिए यूज किया। और ऐसे ही आज के समय में चार्जिंग है, मतलब यार 200 वॉट के ऊपर के चार्जिंग वाले फोन आने वाले, सुना है रियलमी वाले भी 240 वॉट की चार्जिंग निकाल रहे हैं। लेकिन मेरा एक सवाल ये, क्या सच में 240 वॉट की चार्जिंग की जरूरत है? क्या हम इस टाइप की रेस के अंदर कूदना है कि 10 मिनट के अंदर ही हमें फोन को चार्ज करना है? देखो अगर फोन के अंदर अराउंड 50 वॉट की भी अगर चार्जिंग मिल रही है ना, वो मोर देन सफिशिएंट है। आधे पौन घंटे में अगर आपका फोन चार्ज हो रहा है तो बहुत सही है, क्योंकि अगर इससे ज्यादा जल्दी अगर आप चार्ज करने की कोशिश करेंगे कहीं ना कहीं बैटरी पे इंपैक्ट पड़ेगा। और अभी एक ऐसी स्टेज पर है हम जहां पे हमें बैटरी केमिस्ट्री को चेंज करने की जरूरत है रेदर देन चार्जिंग स्पीड्स को बढ़ाने के। चार्जिंग स्पीड्स देखने सुनने में बहुत कूल लगती है, लेकिन एक हद के बाद यहाँ पे उतना बड़ा इंपैक्ट क्रिएट नहीं कर पा रही। मैं आपको खुद बता सकता हूँ 120 वॉट 240 वॉट के बीच में आप ऐसा नहीं समझ सकते कि आधे टाइम में चार्ज होएगा, तो ज्यादा डिफरेंस यहाँ पे क्रिएट नहीं हो पाएगा। तो हाँ दोस्तों, ये एक ऐसी चीज है जो बहुत ही ज्यादा कंपनियां ओवर हाइप कर रही है। और ऐसी बात करूं फोन की बिल्ड क्वालिटी से रिलेटेड भी, देखो आज के समय most premium material mobile phones में सिरेमिक को माना जाता है, लेकिन सिरेमिक के मटेरियल के साथ एक प्रॉब्लम पता है क्या है, वो ज्यादा हार्ड, उस पर स्क्रैचेस नहीं आते, लेकिन वो गिर के आसानी से फूट सकता है। ये एक दिक्कत है सिरेमिक के साथ, और यही दिक्कत ग्लास के साथ है। ग्लास आप कोई सा भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास लगा ले, लेकिन वो गिर के यहाँ पे टूट सकता है। और कई बार लगता है कि प्लास्टिक बैग भी अगर मोबाइल फोन के अंदर आ जाए तो काफी अच्छा हो सकता है। आमतौर पे मेजोरिटी लोग यहाँ पर एक कवर केस ला के चलते हैं और उससे रहता है कि एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिलती है। और ग्लास हटाकर मैं प्लास्टिक लाऊंगा तो इससे जो फोन है वो लाइट वेट भी बनेगा, उसकी थिकनेस भी यहाँ पे कम रहेगी, प्लस फोन को थोड़ा ड्यूरेबल भी बनाया जा सकता है। इवन क्या आप लोगों को मालूम है कि एक जमाने में जो नोकिया के इतने ड्यूरेबल फोन्स होते थे उनके अंदर कोई आपको ग्लास या टाइटेनियम या एल्यूमिनियम देखने को नहीं मिलता था, वो प्लास्टिक के होते थे।
और मैं अभी भी कह रहा हूं, अगर अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक मटेरियल यूज किया जाना तो फोन को अभी भी ड्यूरेबल यहाँ पे बनाया जा सकता है। खैर, लेकिन कंपनी यहाँ पे थोड़े प्रीमियम के पीछे भागती है, इसलिए ग्लास आपको देखने को मिलता है। लेकिन बात है कि ग्लास कितना ज्यादा यहाँ पे यूज किया जा सकता है, ये भी एक बात है। अगर आप फोन को बिना कवर केस के यूज करेंगे तो उसकी प्रीमियमनेस को फील कर सकते हैं, लेकिन अगर कवर केस के साथ यूज कर रहे हैं फिर इसका कोई सेंस बनता नहीं कि उसके अंदर ग्लास है कि प्लास्टिक है। और ऐसे ही बात करें तो मार्केट में एक जो चीज यहाँ पे बुरी तरीके से ओवर हाइप निकली थी ना, वो था मॉडुलर फोन का कंसेप्ट। देखो, एलजी ने अपना मॉडुलर फोन बनाया, इसके बाद मोटोरोला ने भी अपना एक मॉडुलर फोन बनाया, लेकिन इसके बाद मॉडुलर फोन का जमाना ही खत्म हो गया। पता है क्यों? क्योंकि जो लोग हैं ना वो एक कंप्लीट फोन लेना चाहते हैं, वो इस सरदर्द में फंसना नहीं चाहते कि एक फोन लिए फिर हम उसके एक्सेसरीज और मॉड्स अलग से खरीदें। उनको एक फोन चाहिए वो परफेक्ट हो और उसके बाद वो उस फोन के अंदर कुछ ऐसी छेड़खानी नहीं करना चाहते। और ये सबसे बड़ी दिक्कत बनाता Modular Phones के साथ। इवन कंपनीज के लिए भी दिक्कत वाली बात ये थी कि फोन तो इतना वो महंगा बेच रहे हैं, लेकिन मॉड्स की कीमत भी इतनी ज्यादा है कि लोग उसे अफोर्ड कर नहीं पा रहे और कंपनीज के लिए कोई सेंस बना नहीं। लेकिन कॉन्सेप्ट मॉडुलर फोन का ऐसा था कि यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि एक फोन आप खरीदेंगे, उसके अंदर अलग-अलग कंपोनेंट जोड़ के उसकी फंक्शनलिटी इंक्रीज कर देंगे। देखने सुनने में ये चीज बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से एक आदमी अलग-अलग मॉड खरीदने जाएगा ना, तो उतनी अच्छी वैल्यू फॉर मनी यहाँ पे क्रिएट नहीं होगी। फिर आपका बीस हजार रुपए का फोन तीस चालीस हजार का बन जाएगा। ये एक बात रहेगी यहाँ पे। और ऐसी बोलना चाहूंगा कि आज के समय मोबाइल फोन कंपनीज प्रोसेसर को बहुत ज्यादा ओवर हाइप करती है। हालांकि कुछ प्रोसेसर्स यहाँ पे बेकार होते हैं, लेकिन जो अच्छे प्रोसेसर होते हैं वो आपका लंबे समय तक साथ दे सकते हैं। क्वालकॉम और मीडियाटेक दोनों यहाँ पर ये काम करते हैं। और बात किया तो आज के समय जो मेजोरिटी प्रोसेसर है मार्केट वो ज्यादातर काफी अच्छे और काफी एफिशिएंट है और आपका एक लंबे समय तक यहाँ पे साथ निभा सकते हैं। लेकिन एक बात है कि नया प्रोसेसर जब आता है तो उसकी कीमत ज्यादा रहती है और कंपनी वाले कोशिश करते हैं कि आपको नए प्रोसेसर के ऊपर शिफ्ट करें, जिससे यह रहता है कि उस फोन के लिए वो ज्यादा पैसा चार्ज कर सकते हैं। और ये एक छोटी सी दिक्कत है, यानी कि आज के समय में परफॉर्मेंस का उतना बड़ा इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा जितना हमें कुछ साल पहले यहाँ पे हर साल देखने को मिलता था। वैसे इंप्रूवमेंट्स अब नहीं हो रहे हैं और आज के समय में काफी अच्छे प्रोसेसर काफी सही रेट के अंदर ऑलरेडी मार्केट के अंदर अवेलेबल है। यार ये भी एक बात है। और ऐसी बात करते तो एक काफी ज्यादा ओवर हाइप चीज चली थी मार्केट में, वो था पॉपअप कैमरा और स्लाइडर कैमरा। देखा जाए तो पॉपअप कैमरा ये सोच के बनाया गया था कि फोन का बेजल लेस कर देंगे, इवन स्लाइडर कैमरा भी इसका एक पार्ट था। देखो बात यहाँ पर यह कि लोगों को कंसेप्ट यहाँ पे पसंद आता है, लेकिन मोबाइल फोन के अंदर मोटराइज्ड मैकेनिज्म लगाना यार ये कोई सेंस वाली बात है नहीं, क्योंकि इससे वेयर एंड टेयर भी ज्यादा हो जाता है और ऊपर से कंपनीज को भी इस टाइप की फोन के अंदर डिजाइनिंग करना काफी ज्यादा महंगा पड़ रहा था। फोन के अंदर जब ज्यादा नंबर ऑफ कैमरा, ज्यादा बड़े सेंसर, ज्यादा बैटरी, फाइव जी ये सब डालना है तो फोन के अंदर एक एक इंच काफी ज्यादा हो जाता है महंगा। इसीलिए फोन के अंदर ये सारी चीजें हटा के वो पंच होल वगैरह के ऊपर आ गए। और इसलिए देखा जाए तो स्लाइडर और पॉपअप का ट्रेंड एक बीच में यहाँ पे शुरू हुआ था, लेकिन अब खत्म नहीं हो गया। यहां तक की बात की जाए तो मेरे को कभी नहीं लगता कि यहां पर आपको कभी भी अंडर डिस्प्ले कैमरा देखने को मिलेगा। वो टेक्नोलॉजी भी धीरे धीरे इवॉल्व करेगी, लेकिन परफेक्टली आपको मोबाइल फोन में शायद ही कभी देखने को मिले, क्योंकि उसके अंदर अभी भी देखा तो सेल्फीज की जो क्वालिटी रहती है ना बहुत ही ज्यादा एवरेज है। और सेल्फी एक ऐसा फीचर है मोबाइल फोन के अंदर कि लोग सेल्फी लेने के लिए भी फोन लेते हैं।
और जब मोबाइल फोन के अंदर बेकार सेल्फीज आएंगे तो इस टाइप की चीज को मार्केट कर पाना, बेच पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। तो देखा तो ये कुछ ऐसी चीजें आज के समय बात करी जो काफी ज्यादा ओवर हाइप थी। बाकी आप लोगों की नजर में कौन सी चीज यहाँ पे ज्यादा ओवर हाइप्ड है मोबाइल फोन्स के अंदर, ये बात आप मुझे नीचे कमेंट के अंदर बता सकते हैं। वीडियो पसंद है लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन में। Good bye.